तो गरिब सेंटिश में सबका स्वागत है आज ये थोड़ा अलग वीडियो होगा देख सकते हैं अब थोड़ा सेटिंग अलग है क्योंकि आज मैं आया हूँ आया सी बैंगलोर अलोक सर से मिलने जिनके जिनके मूनब्रिक्ष बड़े फेमस हो गएते हैं तो आज हम मिलेंगे अलोक सर से और अभी बढ़ते हैं तो ये वीडियो थोड़ा अलग होगा काफी सारे देश चांद पर जाने का प्लान कर रहें जानने का ही नहीं वहां सस्टेनिबली रहने का प्लान कर रहें मूनबेस बनाने का प्लैन कर रहा है, अमेरीका नासा अपना आर्टीमिस मिशन बना रहा है यूरोप के साथ और दूसरे देशों के साथ, चाइना और रशिया साथ में आखे मून के बड़ी प्लैन्स डिसकस कर रहे है, भारत का क्या, भारत के चांद पे और भारतियों को चांद पे जरूर देखेगी जो भी है जब हम वहां जाएंगे तो habitation कैसे बनाएंगे मतलब घर वगेरा जो भी कैसे बनाएंगे काफी सारे ideas है हम chamber earth से लेकर जा सकते हैं या ओवर ग्राउंड डाल सकते हैं पर best method habitation का होगा in-situ in-situ मतलब क्या जो भी resources या जो भी चीज़े चांद के उपर available है उसे ही use करके हम अपना घर वगेरा बनाएंगे तो यह आज ही एक interesting scientist से मिलाओंगा आपको जो है अपने आलोक कुमार सर और उनकी टीम जो लूनार ब्रिक्स पर काम कर रहे है सबसे बड़ा question आता है कि धर्थी पर लूनार ब्रिक्स यानि चांद के ब्रिक्स बनाने के लिए मिट्टी कहां सब्सक्राइगी चांद हमारे पास मून से सब्सक्राइगा नहीं because there are there's very few samples and bringing samples are difficult moreover it is not that much important to get the soils from real the real samples from moon and the reason is कि हम लोग जिए अस्रोफिजिकल थेओरी से कि moon and the earth had a very similar origin इसका implication यह होना चाहिए कि earth पे भी ऐसे rocks में होने चाहिए जिनको composition मून से की मिट्टी से बहुत मेल खाता हो and that is that does happen so तो अगर आपने चंद्रेयां टुके टाम एक्टिव थे तो काफी सारी बड़ी निउस हो गई थी कि इस दो ने मून सॉयल पेटेंट किया है लूनार सॉयल पेटेंट किया है चांद की मिट्टी पेटेंट की है तो इस रोने तमिल नाडू में कुछ rocks identify की anthracite rocks जिसका composition जो था वो चांद के highlight region जो है वहां से काफी similar था तो इसे बारिक हम कर सकते pulverize कर सकते बारिक-बारिक powder जैसा कर सकते है उतने size से जितने चांद से match करता है और इसे simulant यूज कर सकते है अगर आपने प्रग्यान यानि हमारा चंद्राइंटू का जो rover था उसकी testing की images देके जो आपकी screen के ऊपर है तो जो मिट्टी है नीचे वो same है तो यह इसरो का lunar soil simulant है इस इस a lunar soil simulant which means that it simulates the kind of sand that you'll find on the moon okay almost white मिट्टी जैसी है वही पूछने वाला था कि जो news बहुत वाइरल हो गेती कि israel has patented some lunar soil, यह यह था वही है तो फिर सर इसके बाद क्या, what do you do with this soil so, अब यह soil तुम देखि रहे हों कि यह मिट्टी के फॉर्म में है, unbonded है now to make a brick you have to consolidate all this into a firm structure तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग यह जो मिट्टी है इसको हम लोग अपने बैक्टीरिया के साथ मिक्स करते हैं यह बायो रियक्टर, यह term काफी cool लगता है सुनने में, बायो रियक्टर एक basically container यह आप biological reactions करवाते हो, इस case में यह MICP यूज़ कर रहे है, मतलब mineral induced calcate precipitation इस प्रसेश को आप कह सकते हो, यह आप एक special bacteria यूज़ इसका नाम है SP, जो आपको spelling screen पर दिख जाएगा, मुझे नहीं बताए कैसे pronounce करते हैं, यह bacteria भार से मंगवाई गई थी, काफी महेंगी है, और फिर इसे इंडिया में culture करवाय है उन्होंने, यह एक यूरिया लिटिक bacteria है, मतलब इसे यूरिया जो है, इसका खाना है, इसे पसंद है, ग्रो करता है, जब आप इसे दोगे, यह काम करता है, तो जब हम lunar soil simulant और यह bacteria, इसका पानी और food वगरा सब mix करके चिंबर में डालते हैं, और उसे react करने जाते हैं, तब यह method होगा, यह काम करेगा, और slowly hard करते जाएगा उस चीज़ को, इस चीज़ को हम bio mineralization भी कह सकते हैं, तो biologically हम mineralize कर रहे हैं किसी चीज़ को, यह same method है, जो आप calcium या shells में देखोगे, जो आप बीच पर जाते हो, तो आपको शंक वागर देखते हैं, यह same method, similar method मतलब कह स जो भी है, तो इसके ओपर काम चल रहा है, यहीं नहीं, इसके लिए space mission भी planned है, bacteria का, जो space में growth कैसा है, कैसा react कर रहे है, चेक करने के लिए, तो यह सब in plan है, तो काफी exciting time से आगे हमारे लिए, तो इस पूरे चीज़ को sir cooking कहते हैं, यानि बिर्यानी बनाने का example दिया था, त when it is cooked, it comes out to something like this, this is for example and output of the bioreactor, अभी ये जब निकलता है वोस बायो रीक्तर से टोड़ लिक्वीडी तो इसे फिर ओवन में डालना पड़ता है, ड्राइंग लिए, क्यांक कर बहुता है? कि उसको फिर हमें ड्राइंग प्रोसेस करो और पर आप देख सकते हो इसका शेप बराबर नहीं है मतलब यह कैसी यूज़ करेंगे मुझे अजीब दिख रहा है तो वही सर को पूछना है कि यह एक्जेक्ली क्या है वाइस दिफरेंट फ्रम दिस प्रिक तो यह जो गप रिक है यह जो खेंगे मैं सेंगे मिस ताथ को देख सेंगे मुझे बिक मी बिफ्रेक्ट इसका थे वह में भी तौब टो स्कू करता है यहाँ फटोड़ा सा अ UBER-KHA Saud अगर इसको देखो तो यह काफी सर्कुलर है, it is really cylindrical and now this structure is really consistent right, so now you have a brick whose dimensions are well known and you can create other type of shapes also you can also create interlocking structures from this and our hope is that since we have been able to show this so this is a very important property, you can create interlocking structures, you can create a lot of shapes, you can create attachments so this is a good thing structurally strong that you can create shape I have one more thing to ask sir sir, this is the moon of the best, you can do something like another planet it is going, it will go, this is the name space brick, so the rest of the other is going to be done okay, now go, now go जानोगे अब इसकी उपर तो काफी काम बचा है जैसे बलिस्टिक्स टेस्ट करना है इसको वैक्यूम में प्रॉपरली टेस्ट करना है और याद रुको एक पोरस है मतलब हम डिरेक्ली से वैक्यूम के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते इसको इसे कैसी तर सील कवरना पड़ेगा बट एनिवे स्टार्ट बहुत अच्छी है तो आप मुझे जरूर फीडबैक दो ये वीडियो कैसे लगा फर्स टाइम था इस टाइप का वीडियो कर रहा था और मैं स्पेशल टैंक्स कहना चाहूंगा मार्क सेवन को जिनोंने आया इसी बैंक डोर में मेरी काफी हेल्प क सब मेंबर्स को बहुत बहुत चुक्रिया